हलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल मार्केट ग्यान में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं यस बैंक के बारे में यस बैंक के बारे में आपको जो बेकिंग निउस निकल के आई थी वो आपको अल्रेडी पता होगी यानि कि 10,000 करोड की यस बैंक यहां से फंड रेजिंग करने वाला है अब मार्केट में इस पर्टिकुलर निउस से रिलेटेड बहुत सारी अफवाए उड़ाई जा रही है कि शेयर इस पर्टिकुलर निउस की बज़े से 2 रुपे पे आने वाला है क्योंकि यहां पर जो बैंक है वो आपको FPO लाते हुए नजर आ सकती हो जब पिछली बारी 12 रुपे पे FPO आया था तो शेयर आपको 6 रुपे के लेवल को टच करते हुए नजर आ गया था तो यहां पर सारी चीजों के बारे मैं क्लैरिटी करने वाले हैं वीडियो बहुत जादा इंपोर्टेंट होने वाली आपसे ज़स्ट एक रिक्वेस्ट है प्लीज वीडियो को पूरा जरू देखिए और अगर आप चैनल पर फ़र्श टायम विजिट कर रहे हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी जरू कर लीजिए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं सबते पहले बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के मार्केट सेनेरियो के बारे में जो यस बैंक में आपको देखने को मिला तो इवन साड़े तेनर रुपे पर आज आपको इसकी क्लोजिंग देखने को मिली 13.50 और 1.10% की आपको नेगेटिव यहाँ पर मुवमेंट देखने को मिली तो डेफिनिटली इसमें दो तीन अच्छे मुवमेंट आ चुके थे आज यहाँ पर थोड़ा दा करेक्शन जो की हमेशा से ही आपको देखने को मिलता है जब भी कोई मेजर मुवमेंट आते हैं उसके बाद फिर से आपको नेगेटिव मुवमेंट देखने को मिल जाता है और शेयर की जो लेवल है वो वहीं के वहीं आपको नज़र आता है तो definitely यहाँ पे को changes नजर आते हैं जो कि आपको November के मंथ में देखने को मिले हैं डेटा आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है November 21 और यहाँ पे आपको देखोगे तो Yes Bank का नाम देखने को मिल रहा है changes आपको देखने को मिल रहा है जो holding में है तो definitely सबते पहले जो नजर आता है वो नजर आता है SBI Multi Asset Allocation जिसमें आपको कोई भी changes देखने को नहीं मिलें फिर अगर आप यहाँ पे देखोगे तो Axis Nifty 100 Index Fund आपको नजर आता है करीबन 5% की Holdings को Increase करते हुए दूसरे Fund के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको आदित भी Lesson Life Nifty Next 50 ETF नजर आता है करीबन 0.89% से यहाँ पे अपनी Holdings को Increase करते हुए वहीं मोतिलाल उसवाद Nifty 50 Index Fund आपको करीबन 5% के साथ अपनी Holdings को Increase करते हुए नजर आ रहे हैं तो Definitely Mutual Funds ने तो 12 रुपे से साड़े बारे के बीच में जो लेवल थी उसमें माल उठा लिया है अब हम आगे की यहाँ पे बात करने वाले हैं अब यहाँ पे मैं आपको बता दूँ जो News निकल के आ रही है कि जो Yes Bank है वो आपको 10,000 करोड की Fund Raising करते हुए नजर आने वाले हैं अब बहुत सारे लोग आपको यहाँ पे बता रहे हैं कि यह जो Fund Raising होने वाली है वो Yes Bank लिए बहुत ज़्यादा खराब चीज Especially for the Shareholders होने वाली है क्योंकि वो लोग यहाँ पे लोजिक दे रहे हैं कि पिछली बारी जब FPO आया था तब Fund के आगर आप देखोगे तो 12 रुपे पे आया था और उसके बाद जो Share में गिरावट हुई Share अपने आदे लेवल पे यानि कि 6 रुपे के लेवल पे पहुंचते हुए नजर आया था तो वही लॉजिक अब वो यहाँ पे फिर से प्रोवाइड कर रहे हैं कि अब जो Yes Bank Fund Raising करने वाला है थ्रू Various Different Options या Different Instruments तो फिर से Share जो है आपको 2 रुपे के लेवल पे नजर आन आता है अब यहाँ पे मैं अपने यहाँ पे opinion बताऊं तो डेफिनेटली ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है उस ताइम की situation आपको पता ही है जो Yes Bank बिल्कुल डूप चुकी थी जब वहाँ पे आपको SBI के साथ मिलते वो नजर आया था जिसकी वज़े से गर आप देख करने वाली है बैंक की position को और ज्यादा improve करने में बैंक के asset quality को increase करने में और अगर आप देखोगे इस fund raising के थुरू different working capitals जो है उसमें improvement आ सकता है ऐसा यहाँ पे इनके जो officials है उनका मानना है definitely जहां तक लगता है इस बार की fund raising में कोई भी दिक्कत नहीं होगी और share में आपक अफवा फैलाई जा रही है मेरे according आपको इससे बहुत ज़्यादा दूरी बना लेनी चाहिए क्योंकि बिलकुल भी इस में कोई भी logic नजर नहीं आता है तो definitely मैंने आपको यहाँ पे इसका पूरा scenario clear कर दिया है आपको क्या लगता है कि fundraising से improvement होगा या फिर decrement होगा comment box में reject थापर वेल प्ली यानि कि अगर आप देखो तो CBI की तरफ से जो थापर की वेल थी जो उसकी याचिका दायर की थी उसको reject कर दिया गया है यह आपको अरहंत के नजर आएंग प्रमोटर तो definitely यहाँ पर सब्सक्राइब बड़ा जो scam नजर आया था yes bank में उसमें one of the part नज अगर मैं आप आपको बताऊं तो यह yes bank की रूपे कार्ड के साथ जो मैंने एक आपको news बताई थी वो अब यहाँ पर आप देखोगे तो वो launch कर दी गये हैं यानि की रूपे credit card yes bank ने launch कर दिये गये हैं पहले आपको जो yes bank की partnership थी वो master cards के साथ नजर आती थी जबते उन प credit cards थे वो market में launch कर दिये गये हैं और इसके साथ बहुत सारी facilities भी provide कर आई गई है जो की आपको और credit card में नजर नहीं आती तो definitely अगर आप देखोगे chances तो पूरे हैं और यहाँ पर try पूरा किया जा रहा है CEO की तरफ से या पर उनकी team की तरफ से कि yes bank को कैसे भी करके पहले की तरह जो bank थी वो बनाया जाए stable किया जाए situation इंप्रूब की जाए और जो shareholder के पैसे फसे हुए है उनको भी यहाँ पर profit कराया जाए अभी तक का तो scenario यहीं नजर आता है बाकि एक और update यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है CBI contest Rana Kapoor play on the prosecution sanction say sanction was shot at the right time तो यहाँ पर आपको यह Rana Kapoor के उपर update है वो देखने को मिल रही है वहीं अगर आप देखोगे तो Reliance जो कि आपको यहाँ पर एक बड़े डिफॉल्टर में नजर आते है यहाँ बैंक के उन पर भी एक update निकल के आ रही है Swan Energy to join HML as strategic partner for Reliance Nevel Resolution Plan तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है कि Swan Energy H HML के साथ एक strategic partner की तरह जोइन कर रही है जो आपको Nevel Resolution Plan में नजर आ रहे है तो definitely यह कुछ सारी updates है जिनका आगर आप देखोगे आगे जाके impact पर सकता है immediately आपको को impact देखने को नहीं मिला इसलिए मैंने वीडियो के last में इनको just cover किया है ताकि आपको इसके बारे में भी knowledge रहनी चाहिए मैंने आपको यहाँ पर साधी चीज़े बता दिया आपको जो भी चीज़े अच्छी लगी या बुरी लगी आप comment works में जरू बताइए और चैनल पर अगर आप first time विजट कर रहे है तो please चैनल को subscribe भी जरू करिए धन्यवाद